Hello friends, Ayurveda and medicine channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा santre ke juice के फायदों के बारे में। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको santre ke juice के चार फायदे बताए थे। आज की वीडियो में मैं आपको santre ke juice के और भी फायदों के बारे में बताऊंगा, जो कि आपको इस वीडियो में ज़रूर देखने चाहिए। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप पिछली वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें मैंने santre ke juice के चार फायदे बताए थे। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, संतरे के अंदर सभी प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जो कि हमारे त्वचा से संबंधित बहुत सारी बीमारियों को दूर करते हैं। इसके साथ ही इसके अंदर विटामिन सी की अच्छी मात्रा पाई जाती है, जो कि आपको बहुत सारी बीमारी जैसे कि मसूड़ों वगैरह से बचाने में मदद करती है। अगर आपके खून आते हैं मसूड़ों के अंदर तो भी आप इस juice का इस्तेमाल करके अपने शरीर को बहुत ज़्यादा फायदे पहुंचा सकते हैं। चलिए दोस्तों, और बीमारियों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, santre ke juice का इस्तेमाल अल्सर के उपचार में भी किया जाता है। अल्सर यानी कि आमतौर पर छोटी आंत या बड़ी आंत के अंदर, पेट के अंदर ये दिखाई देते हैं। इन्हें पेट के छाले कहा जाता है, जो कि कब्ज की वजह से उत्पन्न होते हैं, क्योंकि इस दौरान खाए गए भोजन के कण ठीक प्रकार से टूट नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से अल्सर फॉर्मेशन हो जाता है। दोस्तों, santre ke juice का इस्तेमाल अल्सर के इलाज और रोकथाम में बहुत ज़्यादा लाभकारी है। यह आपके पाचन सिस्टम को बेहतर बनाता है और अल्सर के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका दूसरा फायदा होता है आंखों की रोशनी को बेहतर करने के लिए। दोस्तों, देखने की क्षमता और आंखों की रोशनी को बेहतर बनाने में santre ka juice बहुत ज़्यादा मदद करता है। संतरे के फल से तैयार किए गए juice के अंदर कैरोटीन और विटामिन ए की अच्छी मात्रा पाई जाती है। विटामिन ए अच्छी दृष्टि के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। ये कॉर्निया और आंख की सतह की रक्षा करता है। कैरोटीन के कारण यह आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बेहतर बनाने में भी मदद करता है। दोस्तों, आप इसका इस्तेमाल पथरी के इलाज के लिए भी कर सकते हैं। रोजाना के तौर पर दिन में एक गिलास संतरे के juice का इस्तेमाल गुर्दे की पथरी जैसी समस्याओं से बचाता है। किडनी में खनिज और रसायनों की बहुत अधिक मात्रा जमा होने की वजह से गुर्दे की पथरी बन जाती है। संतरे के रस के अंदर सिट्रेट पाया जाता है, जो कि मूत्र की अम्लता को कम करके इस विकार को रोकथाम में मदद करता है। जो व्यक्ति किडनी स्टोन की समस्या से परेशान है, उन्हें अपने आहार के अंदर प्रतिदिन संतरे के juice का इस्तेमाल करना चाहिए। संतरे के रस के लाभकारी होने के कारण यह पथरी के इलाज में भी इस्तेमाल होता है। इसका एक फ़ायदा और होता है, वो होता है ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने के लिए। हमारे शरीर को ठीक प्रकार से काम करने और लगातार रक्त की आपूर्ति की आवश्यकता होती है। संतरे के रस के अंदर मौजूद फोलेट सामग्री सभी प्रकार की आर बी सी सेल के निर्माण में मदद करते हैं। इसके साथ ही ये फोलेट के निर्माण के साथ साथ ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने में भी मदद करता है। फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है। इसलिए दोस्तों, आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके।